दोस्तों, आप सभी ने नदिया के पार मूवी तो देखी ही होगी। गुंजन और चंदन की प्रेम कहानी से सजी ये मूवी अपने समय की ब्लॉकबस्टर मूवियों में से एक गिनी जाती है। ताराचंद्र बड़जात्या ने इस मूवी के अंदर उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल के दो गांवों की जीवनी को दिखाया है। साथ में ही इसमें दिखाई गई कहानी भी एक ऐसी उपन्यास से ली गई थी जिसकी कहानी का अंत कुछ बदल दिया गया था। तो दोस्तों, ये कहानी में दिखाया गया अंत असली अंत से बिल्कुल अलग है। ताराचंद्र बड़जात्या ने इस मूवी में जो हैप्पी एंडिंग दिखाई है, उपन्यास में बिल्कुल उसके उलट एक दुखद अंत के साथ में ये कहानी समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों, क्या हो अगर गुंजा और चंदन का मिलन ही ना हो, यह पूरी कहानी बदल दी जाए और साथ में बताए गए हर कैरेक्टर का अंतिम क्षण भी दिखाया जाए। तो दोस्तों, ये कहानी ली गई है कोहरब की शर्त नाम की एक ऐसी उपन्यास है जिसमें दिखाया गया अंत हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। नदिया के पार मूवी की कहानी महसूल लेखक और उपन्यासकार केशव प्रसाद मिश्र के उपन्यास कोहबर की शर्त पर आधारित थी, जिसमें पूर्वी उत्तरांचल के दो गांवों की जनजीवनी को दिखाया गया था। और दोस्तों, जो असली उपन्यास है वो चार पार्टों में विभाजित थी, लेकिन जो पर्दे पर कहानी दिखाई गई वो सिर्फ दो पार्टों की ही कहानी थी। यानी कि राजश्री प्रोडक्शन और ताराचंद्र बड़जात्या अगर चाहते तो नदिया के पार का पार्ट टू बन सकता था, लेकिन दोस्तों वो काफी दुखदाई और उसकी एंडिंग हैप्पी नहीं होती। फिल्म नदिया के पार की एंडिंग में हमको दिखाया गया है कि चंदन और गुंजा का मिलन हो जाता है, लेकिन असली उपन्यास में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। उसमें गुंजन का विवाह चंदन के बड़े भाई ओमकार के साथ ही होता है और गुंजा चंदन की भाभी के रूप में उसके घर में आती है। धीरे धीरे समय गुजरता है, सबसे पहले काका की मृत्यु होती है। उसके कुछ दिन बाद गांव में फैली एक महामारी से ओमकार की भी मृत्यु हो जाती है। ओमकार की मृत्यु के कुछ दिन बाद ही गुंजा के पिता यानी कि वेद जी गुंजा को वापस अपने साथ लेकर चले जाते हैं, लेकिन कुछ ही दिनों बाद गुंजा वापस लौट आती है और अपने पुराने प्रेम की याद दिलाकर चंदन के साथ में विवाह का प्रस्ताव रखती है, जिसे चंदन ठुकरा देता है। चंदन द्वारा ठुकराए जाने से पहले से ही टूटी गुंजा अंदर से और टूट जाती है और एक दिन उसकी भी मृत्यु हो जाती है। यह थी कोहबर की शर्त की कहानी। उपन्यास की कहानी को हैप्पी एंडिंग और बदलाव के साथ में दिखाने के लिए ताराचंद्र बड़जात्या ने इसके लेखक केशव प्रसाद मिश्र से बाकायदा परमिशन ली थी, लेकिन उन्होंने शुरुआत में इसकी परमिशन देने से मना कर दिया। उन्होंने कहा था किसी भी उपन्यासकार के लिए उसकी रचना उसके बच्चे के समान होती है, लेकिन यहाँ पे ताराचंद्र बड़जात्या ने केशव प्रसाद को ये आश्वासन दिया कि हैप्पी एंडिंग दिखाने के अलावा इस पूरी कहानी में कोई भी बदलाव नहीं किया जाएगा। यहाँ पे हम आपको एक बात और बता देते हैं, इलाहाबाद में बतौर ऑडिटर कार्यरत केशव जी ने नौकरी छोड़ फिल्मों का रुख किया। उन्होंने अपने भाई प्रोड्यूसर ए के मिश्र के साथ में मिलकर फिल्म रजिया सुल्तान बनाई थी। बहरहाल केशव प्रसाद मिश्र और ताराचंद्र जी गोविंद मुनिम के साथ मिलकर उस कहानी में बदलाव कर एक सुखद अंत देने वाली नदिया के पार फ़िल्म का निर्माण किया। गोविंद मुनिस ने ही नदिया के पार मूवी की स्क्रिप्ट तैयार कर दी थी। आपको नदिया के पार मूवी कैसी लगती है, आप अपनी राय हमको कमेंट में जरूर बताएं।